नमस्कार आप सभी का स्वागत है दुनिया में सबसे उंची होगी भगवान राम की मूर्ती सामने आई पहले मन महोग तस्वीर तो देखिए पूरा वीडियो और हाँ आपने अभी तक ये चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि जरूरी जानकरिया आपको सबसे पहले और जल्दे से जल्द मिल सके आयोज्या में वीहिप की धर्मसभा के आयोजन से पहले ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भगवान स्री राम की विश्व की सबसे उची प्रतिमा बनाने की तरफ कदम बठा दिया है सनिवार देर रात तक कई आर्किटेक्चरों की तरफ से दिये गए प्रेजन्टेशन के बाद यह थाई हुआ कि अयोज्या में 221 मीटर उची प्रतिमा का निर्मान किया जाएगा कुल 5 आर्किटेक्चर फर्मों ने प्रेजन्टेशन दिया जिसमें से योगी ने अपनी पसंद का चयन किया प्रस्तावित प्रतिमा की उचाई 151 मीटर होगी 50 मीटर का उसका बेस होगा इसके बाद 20 मीटर उचा प्रतिमा का छत्र बनाया जाएगा इस प्रतिमा की कुल उचाई 211 मीटर होगी बेस के नीचे म्यूजियम बनाया जाएगा जहां बगवान स्री राम के जीवन से जुड़ी चीजों को रखा जाएगा रिपोर्ट के मुटबित म्यूजियम में आयोज्या का इतिहास और इश्वाको वणस के राजा मनुस से लगा स्री राम जनमो भूमी तक का इतिहास होगा म्यूजियम में बगवान विश्णु के सभी अवतरों को भी दिकाया जाएगा भगवान स्री राम की सबसी उची मूर्ती के हाथ में तनूज, तीर और तरकश होगा अयोध्या में सर्यू नदी के किनारे सिर्फ राम मूर्ती ही नहीं बनाई जाएगी बलकि आस्वास के इलाकों काभिक काया पलक किया जाएगा सर्यू नदी के किनारे 101 जमिन पर राम मूर्ति के साथ साथ सर्यू रिवर फ्रांट भी बनाया जाएगा तो दोस्तो आपकी इस मूर्ति के बारे में क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताए इस वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सेर कीजिए आपका दिन शुव रहे